सीरिल ये रिष्टा क्या कहलाता है मैं आज देखिए आज तो दादी को आ गया है गुस्सा जी हाँ दरसल मनीश को लगता है कि गायू के लिए लाए गए रिष्टे का गायू और नायरा ने मिलकर मजाग बना दिया है बस फिर क्या ये बार बहुत जाती है दादी के पास और दादी गुस्से के मारे सब को काफी कुछ सुनाती नज़र आए वैसे गायू और नायरा दादी को काफी मनाती है लेकिन दादी तो मानने को तयार ही नहीं यही नहीं कार्तिक भी जब कोशिश करते हैं दादी को शांत करने की उन्हें भी दादी चुप करा देती हैं लेकिन बातों ही बातों में बात इतनी बढ़ जाती है कि कीर्थी का नाम भी सामने आ जाता है और जैसे ही कीर्थी का नाम आता है वैसे ही सब को बड़ा ही गुस्स आने लगता है और दादी को और भी गुस्टा आ जाता है हां वही तो हुआ है कि बहुत सारे गलत फेहमियां हुई है उन्होंने कुछ बोला हमने कुछ सोने पर हमने कुछ बोला उन्होंने उसका और कुछ बड़ा बनाया तो फिर बात को पर लगने में टाइम नहीं लगता और ये बहुत बड़ी बात बन गई है अब पता नहीं ये जाके कैसे ठीक होगी सुवराना कुछ करेगी तो ठीक होगा क्योंकि अगर मैं यहां पर अगर बात करें कुछ भी एक शब भी बोलेगी तो मा तो बोल देगी कि तुम ही बत्तमीजी कर रही हूं उनके साथ तो इसलिए वो अभी कुछ नहीं बोलेगी बड़ बाद में कुछ ना कुछ तो होगा जिससे तिंग्स विल बी ओल राइट हाँ वैसे भी मेरा और कार्तिक का तो जगड़ा ही चल रहा है तो मैं उसे बाती नहीं कर रही हूं तो वो भी तो एक पॉइंट है इस सब में हमारे शो का नाम ही है यह रिष्टा क्या कहलाता है हमारे आपस में रिष्टे इतने हम उलजाएंगे नहीं तब तक उसको सुलजाने का मौका नहीं मिलेगा तो अभी यह उलजा है इसको सुलजाने का दूसरा मौका ढूड़ेंगे हैं ताकि उस रिष्टे को वापस सुलजा सकें तो ट्विस्ट एंड डॉंड टॉंड होते ही होते हैं तो यह भी एक ट्विस्टी है, देखते हैं किया होता है, वह एक मिस अंडरस्टाइणिंग थी, जो कि मनिश जी को हो जाती है, बाट अफकोर्स उनको बहुत जादा है कि उन्होंने जो देखा उस पर बिलीब के और आके सिदे मा को बता है कि उन्हों आपको इसके बीच में नहीं पढ़ना चाहिए था, आपने गलत किया है और प्लीज नेक्स ताइम से ध्यान रखना तो और दादी को भी हट होगा क्यो गलत आमी हो जाती को आके मा को बताते है और वो फोटो नीचे गिर गया नीचे गिर जाती है तो ऐसा रखते है कि नो इंसल्ट ही है उनकी एंड वो चीज़ा कि मा को बताते है तो गलत आमी और ज़दा बढ़ जाती है फिर जब बो लोग आ जाते है तो दादी बुआ उस हो सकता है जो हम सुनते हैं वो सही नहीं हो कभी कबर हम सिर्फ देख के भी डिसाइड कर लेते हैं कि ओ ये बाते चल रहे हैं तो पहली बात अपनी आखों पर अपने कानों पर खुद पर भरोसा कीजे पूरी बातों को सुनिए समझिए कि आखिर चल क्या रहा है उसके बाद ह इंचीजों पर वश्वास कीजे और ना चीजों को वही के वही सुलजा दो अगर मनिश ने शायद पता नहीं जाके उन दोनों को पूछा होता कि ये क्या हो रहा है तो शायद गलत फेहमिएं दूर हो जाती पर वो उनके मन में रहा फिर वो बढ़ता गया बढ़ता गया त तो ऐसे गलत फैमियों को बढ़ने ना दे, बस इतना ही। अब कैसे कार्तिक नायरा करेंगे इनके बीच की गलत फैमियों को दूर, ये देखना तो बढ़ा ही इंट्रस्टिंग होगा। और ये तो हुई सीरिल की बात लेकिन आप भी हमाय चानल को ही सब्सक्राइब और हमारे वीडियो को ये लाइक, शेर और कमेंट करते रहिए।